उत्तर प्रदेश सरकार की missionsakti योजना के तहत फ्री ई रिक्शा योजना चलाई जा रही है, ठीक है। फ्री में आपको eriksa मिल रहा है, वो कैसे फ्री मिलेगा उसके भी कुछ नियम और शर्तें हैं। कुछ सरकार आपको छूट देगी, कुछ आपको खुद लगाना है। साथ साथ मैंने वीडियो भी बनाई थी, उसमें कुछ लोगों के सवाल आए हुए थे कि मैम ये किस ज़िले में है, या क्या हम उत्तर प्रदेश से हैं तो आवेदन कर सकते हैं या नहीं, या किन किन ज़िलों के लोगों को eriksa के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में बताएंगे, वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल पर नहीं आया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, इस योजना से संबंधित मैंने ऑलरेडी दो तीन वीडियोस बनाई हुई थी, उसमें आप लोगों के सवाल आए कि मैम ऐसा है वैसा है, लेकिन हालांकि मैंने वीडियो में बताया भी था, कई वीडियो बनाए मैंने बताया भी उसमें ऐसा ऐसा है, आप लोग आवेदन कर दीजिए। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है ना, जब चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, जैसे अभी आवेदन हो रहा है, जब आवेदन की लास्ट डेट आएगी ना तब सब लोग जाएंगे आवेदन करने। पहले से जब सूचना दी जाती है तो आप लोग तभी ही इसमें अमल किया करिए, आवेदन करें, नहीं तो कैसे आपको लाभ मिलेगा, है ना। लेट लपेट करेंगे तो लाभ ऐसे नहीं मिलता है। इसलिए आपको हम बता, जब भी सूचना मिलती है उसके एक दो दिन बाद जा कर के उसके बारे में जानकारी ले करके, वीडियोस देख करके आवेदन कर दिया करिए जिनको लाभ लेना है। अन्यथा लेट करेंगे तो लाभ नहीं मिलेगा, लेट से आवेदन करेंगे तो स्वीकार भी नहीं होगा। तो इसलिए हम आपको बता दें कि ये हमारे ज़िले का है, जैसे कि आपने देखा स्क्रीन पर प्रतापगढ़ ज़िला। तो बता दें आपको, मैं हम गए थे पता करने, वीडियो भी बनाई थी और इसके पहले एक वीडियो में हमने बताया भी था आपको। ये जो थोड़ी छोटी बहुत थोड़ी बहुत वीडियो बन पाई थी क्योंकि अधिकारियों से बात की हमने, उन्होंने बोला कि अभी बड़े सर नहीं हैं तो इस वजह से हम वीडियो नहीं बना सकते, लेकिन यहाँ पर थोड़ा बहुत फ़ोटो जो भी हो पाया हमसे हमने किया। जिला उद्योग कार्यालय पे जाके आवेदन करना है, जन सेवा केंद्र से आवेदन नहीं होगा, यहीं से आवेदन होगा। जिला उद्योग कार्यालय प्रतापगढ़ जिला हमारा लगता है, तो जो प्रतापगढ़ जिला है कि उत्तर प्रदेश में ही आता है, ठीक है, उत्तर प्रदेश के ही निवासी हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों में से एक जिला हमारा भी है प्रतापगढ़। तो उत्तर प्रदेश के किसी भी ज़िले से हैं आप तो देख सकते हैं। कुछ बहनों भाइयों ने कमेंट भी किया हुआ था, दीदी जब ये आए तो वीडियो बनाकर भेजना। तो देखिए फाइनली ये योजना चल रही है, आएगी क्या, चल रही है, मैंने आपको पहले भी बता दिया, आज भी बता रहे हैं। प्लीज़ आप लोग आवेदन करें। लखीमपुर खीरी से इन्होंने कमेंट किया है कि लखीमपुर खीरी में क्या eriksa योजना है? जी बिल्कुल है ये योजना। मात्र दस हज़ार के डाउन पेमेंट पर आप इसे घर ले जा सकते हैं, आसानी से चलाइए। और महिलाओं के लिए है मेन चीज़, ये भी बता दें, क्योंकि ये missionsakti योजना के तहत रखा गया है। पिंक eriksa या ई ऑटो रिक्शा, थोड़ा सा ऑटो टाइप में है ना, इसलिए पिंक ई ऑटो रिक्शा इसका नाम रखा गया है। इस वजह से आप लोग जिला उद्योग कार्यालय किसी भी ज़िले से हैं, उत्तर प्रदेश के पचहत्तर ज़िलों में से किसी भी ज़िले से हैं, जाइए आवेदन कीजिए और इस योजना का लाभ लीजिए। बाकी अगर कोई और सवाल हो तो कमेंट में लिखना ना भूलें। आगे मतलब इसमें इसका प्रोसेस क्या है, इसमें ट्रेनिंग वगैरह भी होगी ना, तो उसका वीडियो मैंने अलग से बनाया है, इन डिस्क्रिप्शन में लगा देंगे, जा करके देख लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।